नमस्कार दोस्तों मैं मनोश शुक्ला स्वागत करता हूँ आप सभी का इस चनल पर इसका नाम है discussion with मनोज और आप सभी को 1 जनवरी 2022 याने कि happy new year की धेरो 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 शुक्कामना है आप सभी की ख्वाइशें पूरी हो बस यही विश के साथ आज यह notification आपके लिए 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 आया हूँ मैं आपने देखा होगा हाली में MPPSC ने अपने notification में ग्यापन जारी किया है forest service exam का 2022 का ठीक है याने कि जिसमें पता करते हैं ठीक है चली आई तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि आपको कुछ जानकारी से की पद का नाम क्या है सहायक वन संग्रक्षा कही है विभाग का नाम आपको मालूम हो गया है मद्द प्रदेश शाषन वन विभाग रहेगा और श्रेणी जो रहेगी वह राज पत्रे दुथी श्रेणी हो जाएगी है न आप समझ गया होंगे ठीक है इस्तिती मतलब पोजिशन जो इस्थाई है ठीक है वेतनमान आप समझ लीजे कि इतने से शुरू होगा और इतना तक जाएगा तो बनी बात अगर आप आदिकारी है दुथी श्रेणी के तो यह तो 20 यह आपका ठीक है तो जैसाν कि मैंने अगर आपसे कि अब बात करतें डेट की तो ऑलोइन जो उस्टार्ट है फॉर्म फिल करने की वो 15 जनवरी से स्टार्ट होगा तो आप चिंता मत करो आप तो एक जनवरी हो गई आज ठीक है और यह हो गई 15 जनवरी ठीक है तो इसमें आपको जाना है और इसे देखना है समझ गया बहुत बढ़े हैं अब मैं आपको चीज़ और परताजता हूँ कि इसका लास्ट डेट जो है वो रहेगा 9 फर्वरी तो भरने का स्टार्ट होगा 15 जनवरी से और 9 फर्वरी तक आप भर सकते हैं कितनी पोस्ट है 63 है तेक है 63 है और आप जो एप्लिकेशन वह ऑनलाइन ही भरेंगे और यह नीचे लिखी हुई है वेबसाइट इसको लिख ल 21 साल मिनिमम है और 40 साल मैक्जिमम है ठीक है और वन चेतरपाल या परियोजना चेतरपाल के लिए 21 वर्ष की आयू पूरा कर ली हो किन्तु 33 वर्ष की आयू से ज्यादा नहीं हो ठीक है 21 वर्ष की आयू पूरी कर ली हो लेकिन 33 वर्ष से आयू से ज्यादा नहीं होना चाह लेकिन जो वन चेतरपाल या परियोजना चेतरपाल होंगे पोस्ट निकलती है न जो भी है तो जो वन चेतरपाल के लिए अपलाई करेंगे उनकी 21 आयू पूरी कर लियो पहली बात लेकिन 33 वर्ष्ट से उपर नहीं तो उनके लिए 21 से 33 है मतलब माल लीजे कोई अगर 34 साल बंदा है तो वो यह तो भर सकता है लेकिन वह जो भी आपके पास ग्रेजुशन के डिगरी तो होनी चाहिए आधार काड होना चाहिए आवासी प्रमान पत्र होना चाहिए हाली का खीचा वह फोटो होना चाहिए सिगनेचर मोबाइल नंबर इमेल आईडिय और अनुभव प्रमाणपत्र एवं अन और जो भी होगा ठीक है अब बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की तो जैसे कि हमने का सबसे बड़ी पोस्ट जो है सहायक वन संद्रक्षक की है तो इसके लिए जो क्वालिफिकेशनल क्वालिफिकेशन वह है किसी मान्यता प्राप्त विश्विद्याले से विज्ञान याने साइन्स या फिर अथ्वा अथ्वा इंजिनिरिंग में इसनाता के संकक्ष होना चाहिए मतलब भाया ग्रेजुएट वाले जो बंदे हैं वह इसे आराम से भर सकते हैं ठीक है यह आप समझ गया है चलिए तो यह था हमारे पास एक चीज अब अगला देख लेते हैं वन छेत्रपाल और परीज़न शेत्रपाल या ने 33-33 की मेक्जिमम एज है तो इसके लिए क्या है वह इसके लिए कहा है कि उमीदवार के पास भारत के भारत में मानेता प् अब दूसरा है परियुज़न शेत्रपाल सेम है कुछ भी अंतर नहीं है अत्वा सम्तुल्य विदेशी अरहता भी होनी चाहिए इसके लिए जो है उसमें ध्यान मत दीजिए आपके पास अगर यह तो आप इसे फिल कर सकते हैं यह 63 पोस्ट है दोस्तों आप जो भी 33 से कम ह वो दूनों पोस्ट भर सकते हैं गरेशन मैं आपको बताई दिया क्या इसमें चाहिए होता है ठीक है तो यह कुछ बाते थी अब मैं बताता हूं आपको फीस के बारे में तो फीस आपको सबको पता है कि मद्य प्रदेश को जो मूल निवासी है कौन अनुसुची जाती अन प्रदेश निवासी तो उसके लिए 500 है और जो मद्य प्रदेश के निवासी है लेकिन गटेगरी तो भी 500 है क्योंकि बाकितो यह आ गए उनके सबें डाइस है समझगे तो जनेरल वालो थी रड़के तो खास तौरपे हाँ कोई बात नी अब तो भरिये इससे अम इतलब न इसमें हमें पढ़ना नहीं है, देने होंगे, सभी श्रिणी के आवेदकों को उपयोक्त स्कूल के अतरिक्त शुल्क जो है 40 रुपए अतरिक्त देना होगा, जो अभिरती राज सेवा तता सेवां हेतु आवेदन करेंगे, उन्हें भी उपयोक्त अनुसार ही शुल्क एक बा समझ गया आप सभी, ठेक है, तो यह कुछ बाते मैंने आपको बताएं, अच्छा, अब देखिए मैं आपको जो है, कुछ एक चीज बताने जा रहा हूँ, और वो यह है दोस्तों कि हमारा जो गायत्री एजूकेशन क्लासेज जो चैनल है, आप सब ने देखा होगा, 30,000 के सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, यहना आपने देखा हैं कि मैंने इंगलिश का पूरा का पूरा पूरा कोर्स प्रपेर किया है, और दोस्तों सुर्फ इतने नहीं, बहुत महनत करके मैंने, आप देखेंगे, SBI, PO के लिए मैंने एक अगल पूरा का पूरा फूल जब आप पे जाओगे ना जो Google Play Store से आप गायत्री एजुकेशन क्लासेस करके सर्च मारना आप वहाँ से आप डाउनलोड करना हमने वहाँ पे सारे कोर प्रिपेर कर दिया और इंगलिश का खास तौर पे सबसे अलग मैंने किया है मालना आपको MPSI की तियारी करनी तो कई चैनके इंगलिश के सभी कोर्स अगर आप सीडेस की तैयारी कर रहे हैं वही सीडेस की तो मैंने 2022 के हिसाब से बनाया दोस्तों याद रखिएगा जितने भी मैंने बनाए सब 2022 के हिसाब से बनाएं बिलकुल नए लेक्चर है सारे के सारे और सब के सब समझ में आने लाइक वाले हैं तो मैंने SSE CGL के लिए अलग से बना दिया है CHSL का अभी बस बनने वाला है थोड़ा सा टाइम और लगेगा पर बनके तयार हो जाएगा CGL का पूरा बन गया CDS का पूरा बन चुका है SBI PO के लिए मैंने पूरी English बना दी है और आपका मैंने क्या का CDS के लिए मैंने पूरी बना दी है तो आप जाएए और उसका आनन्द लीजे जो आपका कोर्स हो MPSI की मैंने पूरी English बना दी है आप जाएए और उसको लीजे और अपने इसाब से करिए और दोस्तों rate की चिंता मत करिएगा rate मैंने सबसे feasible रखे हैं ठेक है और सिर्फ English का ही नहीं है माल दीजी कि अगर आप crack करना चाहते CSIR net यह JRF 2022 का तो रोईज सर है रोईज सर ने अलग अलग सारे बनाये हुए मैं उनके बारे में आपको पताजता हूँ यह real analysis का full course है जो 500 का है लेकिन यह 3000 में आपको मिलेगा 45.45% जो है ओफ है ठेक है तो आप समझ गया होंगे इसकी ची अगर जिनका complex analysis है तो दोस्तों आप देख रहे ना market में यह rate चलता है लेकिन हम आपको इसमें देना है तो आप चिंता मत करिए आपका पूरा ध्यान रखा गया अब देखे जैसे कि मैंने कहा आप से अगर आपको partial differential equations जो है करना है तो वह 2500 का है लेकिन हम आपको 1000 में दे र course लेकिन 3000 में आपको provide किया जा रहा है ठीक है दोस्तों आप समझ रहोंगा मेरी बात और इस तरह से calculus of variations यह भी CSIR NetJRF के लिए जो 2500 का लेकिन 1200 में आपको उपलब्द करा जा रहा है ठीक है दोस्तों तो आप समझ पा रहेंगों जो मैं आपको कहना चाहरा था ठीक है अब द यह किस के लिए था आपको दिख रहा है CGL के लिए था 2022 के अब यह जो है यह आपको दिखिया होगा SBI PO के लिए 2022 के लिए ठीक है rate देख सकते हो आप rate मैंने बिल्कुल feasible रखे हुए CGL की पूरी English पढ़ाई तो मैंने सिर्फ 1200 में ठीक है 3500 का course है लेकिन मैंने 1200 कर दिया तो आपके लिए मैंने सब कुछ कर दिया चिंता मत करो और यहीं पर CDS के लिए मैंने जो कहा आप से 300 का था लेकिन मैंने उसे भी 1200 कर दिया ठीक है तो आपने जैसे कि देखा मैंने जितना उसका हर चीज को कम किया है तो आपने मुझे सुना उसके लिए बहुत-बहुत धन मनोज इसमें मैं आपको सारी जानकारी दूँगा आपके admit card मतलब exam info पे यह सारा channel है discussion with मनोज में ठेक है और इसमें current affair daily है अभी analysis नहीं आया है मैं जल्दी UPSC में है न क्योंकि कई लोग जो है current affair सुनना पसंद करते हैं मुझसे तो मैं उस हिसाब से उनको जो पसंद है मेरे तरफ से मेरे end से मैं उन्हें वो जरूर प्रोइड करूँगा तो आप दर्कुल बेफिकर रहे हैं और आपको मैं उच्छी जल्दी से जल्दी प्रोइड करनी कोश्च करूँगा ठीक है बस अभी क्या है बहुत ज्यादा व्यस्तता चल रही है आप देखी रहे हैं मैं बह आपको पता चलेगा कि क्या पढ़ना होता और क्या बिलकुल अटा देना होता है ऐसा नहीं होता है कि हर चीज आपको रहे हैं तो आपने मुझे सुना उसके लिए बहुत धन्यात दोस्तों और फिर से आपको इस पूरे नए वर्ष की बहुत सरी शुपकामना है और आने व और इन सबसे हम इजात पाएं हाला कि बहुत मुश्किल पड़री पर कोई दिक्कत नहीं दिरे दिरे लड़े हैं हम और लड़ते रहेंगे और जीटेंगे भी ठेक है अपन सब साथ ही रहेंगे और बिलकुल पाएंगे लक्ष को पूरा करेंगे तो दोस्तों इसी के साथ आप सभी को जैहिन बोलता हूँ और मिलता हूँ अगले लेक्षर में दन्यवाद